Hello guys, rhythm law में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज है संडे और आज हम बात करने वाले हैं march दो हज़ार बीस के current affairs की। जनवरी और फेब हम देख चुके हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट से या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक है, आप देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप देख चुके हैं तो अपने नोट्स बनाएं, दो से तीन बार रिवीजन करें। सभी questions the Hindu, Times of India और BBC News से लिए गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, कौन सा शहर दो हज़ार इक्कीस में एक सौ आठवीं इंडियन साइंस कांग्रेस को होस्ट करेगा और करेगा पुणे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोगिंदर सिंह सैनी का हाल ही में निधन हुआ और ये कौन थे? एथलेट एथलेटिक्स कोच थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने वर्ष दो हज़ार बीस के लिए विश्व धरोहर सूची में शामिल करने के लिए धोलावीरा, एक हड़प्पन सिटी है, के नामांकन प्रस्तुत किए हैं। धोलावीरा साइट कहाँ पर है? गुजरात में है। Friends, very very important question है, हिस्ट्री के लिए भी है, अच्छे से पूरा टॉपिक पढ़ लें और current affairs के लिए भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरुणाचल प्रदेश विधानसभा का पेपरलेस सेशन कौन से ऐप के कार्यान्वयन के साथ स्टार्ट हुआ है? ई विधान ऐप। क्वेश्चन बन सकता है, स्टेट भी याद रखिए, अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहिद्दीन यासीन ये कहाँ के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ लिए हैं? मलेशिया के। फ्रेंड्स, आपको मलेशिया जैसे अब यहाँ पर आया है तो इसकी कैपिटल, करेंसी, प्राइम मिनिस्टर तीनों अच्छे से कर लें याद, एक नोट्स बना लें इन सभी का। क्वेश्चन क्योंकि करंट से ही रिलेटेड होते हैं जो हमें स्टैटिक लगते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जेवियर पेरेस डी क्वेलर का निधन हुआ, इन्होंने किसके रूप में कार्य किया था? और इन्होंने किया है United Nation Secretary General. Friends, इस टाइम पर इनकी जगह एंटोनियो गुटरेस हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पुर्तगाल से हैं वो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेबी ने निवेशकों की सुविधा के लिए किस नाम के एक मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है जिससे निवेशक इससे डायरेक्ट कंप्लेंट कर सकते हैं, और ये है एप्लीकेशन का नेम स्कोर। फ्रेंड्स, यहाँ एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट है, सेबी की फुल फॉर्म क्या है, फॉर्मेशन कब हुआ है, हेडक्वार्टर कहाँ पर है, पूरा अच्छे से नोट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्थान को उत्तराखंड की नई ग्रीष्मकालीन राजधानी के रूप में नामित किया है? तो गारसेन को किया है। और उत्तराखंड का ये क्वेश्चन पीसीएसजे के लिए भी इम्पॉर्टेंट है, याद रखिए, उत्तराखंड पीसीएसजे के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गूगल में भारत का दूसरा क्लाउड रीजन खोलने के लिए अपनी योजना की घोषणा की है और ये कहाँ खुलने जा रहा है? दिल्ली में। Second cloud region of Google. Next question है, कौन मिताली राज के बाद महिलाओं की टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रैंकिंग में टॉप पर पहुंचने वाली सेकंड इंडियन बैट्समैन बनी है? शेफाली वर्मा। फर्स्ट है मिताली राज, सेकंड है शेफाली वर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे बीसीसीआई के क्रिकेट सलाहकार समिति द्वारा राष्ट्रीय चयन पैनल के अध्यक्ष के रूप में नामित किया है? तो राष्ट्रीय चयन पैनल के अध्यक्ष बने हैं सुनील जोशी।
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यू फाइनेंस सेक्रेटरी बने हैं अजय भूषण पांडे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश पहला कंट्री बना है for giving free public transport system? और है लग्जमबर्ग। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मुफ्त सार्वजनिक परिवहन प्रणाली वाला दुनिया का पहला देश बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय पुलिस एथलेटिक्स चैंपियनशिप दो हज़ार उन्नीस का सिक्सटी एट्थ एडिशन हरियाणा में स्टार्ट हुआ है। फ्रेंड्स, इसका इंग्लिश और हिंदी दोनों पी डी एफ के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, Rhythm Law. नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कंपनी ने हैदराबाद मेट्रो रेलवे लिमिटेड के साथ क्यू आर कोड आधारित मेट्रो टिकटिंग प्रणाली स्टार्ट करने के लिए एग्रीमेंट किया है? तो पेटीएम ने किया है। पेटीएम और हैदराबाद मेट्रो रेल लिमिटेड के बीच में एग्रीमेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संस्थान ने सिर्फ पचहत्तर ग्रेजुएट्स को प्रशिक्षित करने के लिए Mahatma Gandhi national fellowship programme start किया है? फ्रेंड्स, पहले तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कंफर्म ये बन सकता है। Indian Institute of Management Bengaluru. Next question है, इंडियन कोस्ट गार्ड में राष्ट्रीय स्तर पर खोज और बचाव अभ्यास सैरेक्स दो हज़ार बीस होस्ट हुआ है, आयोजित हुआ है गोवा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने आई सी सी महिला T twenty world cup दो हज़ार बीस की मेज़बानी की है? ऑस्ट्रेलिया ने की है और हमेशा की तरह ऑस्ट्रेलिया ही जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना के प्रकोप के बीच आईफा अवार्ड को स्थगित किया गया है। आईफा को पोस्टपोन किया गया और ये कहाँ होने वाले थे? मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सेंट एंथनी के श्राइन का वार्षिक उत्सव हुआ है और ये तीर्थ कहाँ पर है? फ्रेंड्स, ये आइलैंड याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कैचा थेवा, और ये कौन से स्टेट में है ये आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस दो हज़ार बीस का थीम क्या है? क्वेश्चन बन सकता है। I am generation equality, realising women's right, very very important. ये डे कब होता है ये आप कमेंट बॉक्स में बताइए, International women's day. Next question है, किसे Times of India sports award दो हज़ार उन्नीस में sports person of the year के रूप में नामित किया है? और है P V Sindhu. Next question है, भारत के मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में किसने शपथ ली है? विमल जुल्का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यस बैंक के प्रशासक के रूप में कार्यभार संभाला है प्रशांत कुमार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ नई वी वी I P विमान बोइंग ट्रिपल सेवन की सुरक्षा प्रणाली के लिए बारह सौ करोड़ रुपए के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इंडिया और यू एस ए के साथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने दो हज़ार सत्रह से उन्नीस की अवधि के लिए seventh doctor M S Swaminathan का अवार्ड जीता है? वी प्रवीण राव ने। क्वेश्चन बन सकता है फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने पोषण अभियान के समग्र कार्यान्वयन के लिए देश में पहला स्थान प्राप्त किया है? और वो किया है आंध्र प्रदेश ने। इम्पॉर्टेंट है, याद रखिए पोषण अभियान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने कोयरा कोरोना वायरस से के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए कोवा मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? पंजाब लॉन्च किए हैं कोवा मोबाइल ऐप कोरोना वायरस के अवेयरनेस के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने कोविड नाइन्टीन की ट्रीटमेंट के लिए लेपोनाविर और रिटोनाविर संयोजन का उपयोग किया है और ये जनरली एच I we में यूज़ किया जाता है। फ्रेंड्स क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Stockholm International Peace Research Institute की नई रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इंडिया दुनिया में कौन सा सबसे बड़ा हथियार आयातक बना है आयातक बना है सेकंड रैंक पर, और फर्स्ट है सऊदी अरेबिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अफगानिस्तान के राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली है? अशरफ गनी ने ली है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसकी कैपिटल और करेंसी भी देख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले खेलो इंडिया विंटर गेम्स की स्टार्टिंग हुई है गुलमर्ग से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पहले इतना भी, कहाँ पर सुपोषित माँ अभियान की शुरुआत की है? फ्रेंड्स क्वेश्चन बन सकता है, आपको यह अभियान भी याद रखना है, किसने स्टार्ट किया है और कहाँ पर, कोटा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन रेलवे ने रेलवे स्टेशन के सर्कुलेटिंग एरिया में अपना पहला रेस्टोरेंट ऑन व्हील्स लॉन्च किया है आसनसोल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वामी विवेकानंद कर्म योगी अवार्ड ये किसको दिया जाएगा? जादव पायेंग को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस चीज किस चीज़ को आपूर्ति को बढ़ावा देने के लिए सरकार द्वारा इसेंशियल कमोडिटीज़ के रूप में नामित किया है? तो फेस मास्क और हैंड सैनिटाइज़र। क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट है, नीयू के छोटे से द्वीप राष्ट्र को विश्व के पहले ना क्या नाम दिया गया है और किससे जाना जाएगा? ये dark sky nation. Next question है, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस दो हज़ार बीस का थीम क्या था? The sustainable consumer, और ये डे भी याद रखना है फिफ्टीन मार्च। क्वेश्चन बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस टीम ने रणजी ट्रॉफी खिताब जीता है और सौराष्ट्र ने जीता है? किस राज्य सरकार ने उत्तरा योजना के तहत राज्य में तैंतीस स्टेडियम का निर्माण करने का निर्णय लिया है? तो उत्तरा योजना याद रखनी है, इसमें तैंतीस स्टेडियम्स बनेंगे और ये है असम गवर्नमेंट का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का पहला डिजिटल सॉल्यूशन एक्सचेंज क्लाउड किस नाम से भारत में लॉन्च किया गया? वो क्या है? गोकडल के नेम से। क्वेश्चन बन सकता है friends. Next question is, March दो हज़ार बीस में किस कंपनी ने डिजिटल समाधान प्रदाता एड ग्लोबल थ्री सिक्सटी को एक्वायर किया है, अधिग्रहण किया है? हाकू होडो ने किया है। इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। इंडिया पोस्ट ने कहाँ पर पहली मुफ्त डिजिटल लोकर लोकर सेवा स्टार्ट की है? तो कोलकाता में की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश ने National Archive of India N A I National Archive of India एक सौ तीसवें स्थापना दिवस का अवलोकन किया है और एन ए आई किसके अंडर में काम करता है? Ministry of culture. Next question है, राज्यसभा राज्यसभा ने परिवारा और तलवारा आदिवासी समुदाय को, ये जो एस टी हैं, परिवारा और तलवारा किस राज्य की अनुसूचित जनजाति श्रेणी में शामिल करने के लिए परिवर्तन की मंजूरी दी है? फ्रेंड्स क्वेश्चन बन सकता है, एस टीज़ का है ये और ये न्यू ट्राइब है परिवारा और तलवारा और ये कर्नाटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू ई एफ की यंग ग्लोबल लीडर्स लिस्ट में बायजू रविंद्रन और गौरव गुप्ता का नाम लिया गया है और गौरव गुप्ता किसके को फाउंडर हैं? जोमेटो के। क्वेश्चन बन सकता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्च दो हज़ार बीस में किस बैंक ने सभी बचत खातों के लिए औसत मासिक शेष को हटाने का निर्णय लिया है? और ये लिया है एस बी आई ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे बी बी सी पोल में सबसे बड़े विश्व नेता के रूप में नामित किया गया है? वो है Maharaja Ranjit Singh. Friends very very important question है। Next question is, Surjit Singh Deswal ने सीमा सुरक्षा बल border security force B S F के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार संभाला है और प्रेजेंट में वे कहाँ के महानिदेशक हैं? इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस के, और साथ में इसके अतिरिक्त भार भी संभाला है बी एस एफ का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसको बांग्लादेश का राष्ट्रीय नारा घोषित किया गया है? वो है जॉय बांग्ला। फ्रेंड्स सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये थे मार्च के क्वेश्चंस। नेक्स्ट संडे हम देखेंगे अप्रैल का करंट अफेयर्स। फ्रेंड्स Revision करते रहिएगा, सभी क्वेश्चंस the Hindu से हैं। Thank you guys, bye bye, share with all.